दोस्तों आप सक पस्वागत है आज हम रिवीव करने वाले हैं इरोजना ओरिजिनल वेब सिरीज फ्लिप तो सबसे पहले हम इस वेब सिरीज की बात कहलेते हैं कि इस वेब सिरीज में टोटल चार एपिसोड्स हैं और सभी चार एपिसोड एक दूसर से बिलकुल ही अलग हैं, जो कि इस web series की एक खास बात है, इस मामले में कम से कम इसके अलावा अगर हम इस वेब सेरीज की खासियतों की बात करें तो इस वेब सेरीज का प्रिजेंटेशन, नरेशन, एक्टिंग और जो स्टोरी है वो हमें काफी जादा इंप्रेस करती है कुछ अलग यहां पर करने की कोशिश की गई है जो कि मैंने बताया, जो कि हमें संतुष्ट भी करती है लेकिन इस वेब सेरीज में फिर भी हमको बहुत सारी कमिया लगती है और इस वेब सेरीज को जब आप देखोगे तो वो क्या कि सारी कमिया है वो आपको वेब सेरीज को देखते समय पता चलेगा मतलब ये कमी हमें तब महसूस नहीं होती जब हम इस वेब सेरीस के जितने भी एपिसोड से उनको देखते हैं ये ऐसा समय तब होता है जब एपिसोड खत्म हो जाता है तब हमें लगता है कि यार कुछ मजा नहीं है उनको और बढ़ियां से दिखाना चाहिए था तो हो सकता है कि ये वेब सेरीस और भी जादा बढ़ियां हो सकती थी और जैसा कि मैंने बता है था कि इस वेब सेरीस के सारे के सारे एपिसोड एक दूसरे से बिलकुल ही अलग है जो कि इस वेब सेरीज की एक खास बात है तो इस वेब सेरीज में टूटल चार एपिसोड है पहला एपिसोड दा हंट, दूसरा एपिसोड बुली, तिसरा एपिसोड मसाज और चौथा एपिसोड हैपी बर्डे तो चलिए हम इन सभी एपिसोड को रिव्यू करते हैं हाला कि मैं यहाँ पर स्पोइलर नहीं देने वाला हूँ तो आप चिंता बिल्कुल मत कीजिए यहाँ पर जो पहला एपिसोड है वो location, presentation, direction और cinematography के मामले में हमको impress करती है action scenes में काफी बढ़िया है इस episode में मतलब लगब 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 इस episode को Hollywood style में ही बनाया गया है मुझे देखकर तो ऐसा ही लगा लेकिन इतनी सारे चीज़े होने के बाद भी यह episode हमको impress नहीं कर पाता है क्योंकि इस episode के खतम होने के बाद हमारे दिमाग में काफी सारे सवाल जो चलते रहते हैं जिसका जवाब यह episode हमें दे नहीं पाता है क्योंकि इस episode में हमें क्या क्यों किसलिए इसका जवाब नहीं मिलता है जिसकी वज़े से यह episode हमें काफी साथा disappoint करती है इसके अलवा अगर हम बात करें दूसरे एपिसोड की तो दूसरे एपिसोड का presentation और narration ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आयाँ लेकिन अगर हम बात करें इस एपिसोड की इंडिंग की तो वो मुझे कुछ खास impression नहीं कर पाया था हो सकता है आपको कर दे तो बात अलगे अब बात करते हैं थार्ड एपिसोड की मसाज इस एपिसोड को मैंने बिना एक्सपेक्टेशन के साथ देखा था लेकिन इस एपिसोड ने तो बुम ऐसा ही कर दिया मतलब इतना पढ़िया लगा मुझे ये एपिसोड इस एपिसोड में एक्टिंग, डिरेक्शन, इसके अलवा स्टोरी और पेजेंटेशन कममाल का है अगर आपको फिलिप का सही नजारा देखना है न तो यही एक एपिसोड है जिसको आपको मिस नहीं करना चाहिए अगर आप फिलिप ये वेब सिरिस देखने वाले हैं तो और सबसे जादा मुझे बहतरीन अगर कोई एपिसोड लगी भी थी तो वो यही एपिसोड थी हाला कि इस एपिसोड का जो एंडिंग है वो हमको डिसपोइंट करता है क्योंकि क्योंकि जनों ने इस эпिसोड को देखते समय अगर धिया नहीं दिया तो उनकी दिमाग में तो confusion नहीं रहेगा इस एपिसोड को देखने के बाद मतलब एक बहचेनी से रहेगी दिमाग में कि मतलब इंडिंग कुछ ऐसा ही है इस एपिसोड का जो कि मुझे थोड़ी सी यहां पर एक कमी लगी इस एपिसोड में नहीं तो overall यह एपिसोड कमाल का है अब बात करते हैं चोथे एपिसोड की हैपी बर्डे इस एपिसोड की बस एक खास बात यह है कि यह एपिसोड कोई सवाल छोड़ती नहीं है आखिर में हमको संतुष्ट करती है और मतलब overall अगर मैं बात करूँ तो यह एपिसोड अच्छा था देखने लाइक था यह एपिसोड अच्छा है लेकिन मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि बहुत ही ज़ादा बढ़िया है मतलब देखने लाइक है तो कुल मिलाकर अगर बात करें इस वेब सेरीज को देखने के बाद मेरे एक्सपिरियंस की कि कौन से ऐसे एपिसोड हैं जो आपको देखने चाहिए मैं रिकमेंट कर सकता हूँ आपको तो टोटल तो यहां चार एपिसोड हैं लेकिन मुझे जो सबसे बेस्ट एपिसोड लगा यहां पर हलाकि वो कनफ्यूज करता है एपिसोड और वो एपिसोड है एपिसोड थ्री क्योंकि इस एपिसोड में जो आपको एक्टिंग देखने के लिए मिलती है वो अलग ही लेवल का है और मैं आपको एक्स्प्लेन नहीं कर सकता कि कितना मज़ेदार था वो देखना कि क्या कमाल के एक्टिंग पहली बार कुछ ऐसा अलग कुछ बहतरीन एक्टिंग मुझे को मिली थी तो इस वेब सिरीज का जो थर्ड एपिसोड मसाज तो मैं आपको वही एपिसोड रिकमेंड करता हूं अगर आप अपना समय बचाना चाहते हैं तो यह एपिसोड जो है वो मस्ट वॉच है आप अगर इस वेब सिरीज को देखने वाले हैं तो इस एपिसोड को म पर अवेलेबल हैं तो अगर आप चाहें तो जाकर इस वेब सेरीज को आप देख सकते हैं तो जहां तक बातरी इस वेब सेरीज को रेटिंग देने की तो मैं इस वेब सेरीज को रेटिंग दोंगा 7 out of 10 star बाकि दोस्तों अगर अपनी ये वेब सरीज देखिए तो आप अपनी विचार से क्या सुचते हैं इस वेब सरीज के बारे में वीडियो को लाइक किजी अपनी दोस्तों के साथ शेयर किजी कोई सवाल ये सुझाओ तो कमेंड किजी और चैनल को सब्स्राइब करना बिल्कुली मत भूलेगा तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में फिर किसे दूसरे नहीं होई या फिर इस तरह के वेब सरीज के रिव्यू के साथ जोहार